हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? होप करती हूँ कि सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं आप लोग के लिए एक फिर से नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आपके लिए लेकर आई हूँ फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो लेट्स स्टार्ट, चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बच्चे ने मुझसे बोला था तो फिर मैंने सोचा कि इसको आपको समझा दूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आसान है, तो इसमें तो कम से कम नंबर नहीं कटने चाहिए। जो तो शुरू करते हैं। क्या होता है कि फ्लेमिंग जो वैज्ञानिक है उन्होंने हमें ये बताया कि जब विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में जब हम अपने बाएं हाथ को फैलाते हैं, बाएं हाथ मतलब लेफ्ट हैंड, ठीक है, तो बाएं हाथ को जब हम फैलाते हैं तो क्या होता है, तो हमारा <clears throat> जो आ, हम जब फैलाते हैं कि तीनों उंगली जो होती है ना वो एक परस्पर एक दूसरे के लंबवत हो। लंबवत इन द सेंस कि इस तरीके से 90 डिग्री का एंगल बनाए। जैसा ये देखो, ये ऐसे बनाया हमने, तो ये है 90 डिग्री का एंगल, और इस तरीके से इसको बनाए कि ये भी 90 डिग्री का एंगल बने, ठीक है। तो परस्पर लंबवत हो, इस प्रकार फैलाएं कि परस्पर लंबवत हो। तो फिर अब सबसे इंपॉर्टेंट आपको क्या याद रखना है कि ये जो अंगूठा वाला है पार्ट, ये क्या दिखाएगा, फोर्स को, और ये बीच वाला जो है हमारा ये बी को और ये आई को। तो इसको याद कैसे आप करेंगे, एफ बी आई बहुत ज़्यादा इजी है, लेकिन तभी भी आप इसको याद करिए। ये मध्यमा है, ठीक है, पहले हमारा ये है अंगूठा जो है, हाथ का अंगूठा, ठीक है, मध्यमा और तर्जनी उंगली को इस प्रकार फैलाए कि तीनों एक दूसरे को लंबवत हो। तो तर्जनी जो उंगली है वो किसको, ये तर्जनी है हमारी, ठीक है, और उसके बाद ये मध्यमा है, सॉरी मध्यमा बोल दिया था मैंने इसको पहले, तो ये तर्जनी है, तर्जनी वाली उंगली है, और उसके बाद मध्यमा जो है वो आई को दर्शाती है। आप इस तरीके से मत याद करिए। अब अगर आपको मध्यमा याद हो कि हाँ ये तर्जनी है, ये वाली तर्जनी है और ये मध्यमा है, लेकिन तर्जनी जो है वो बी को और मध्यमा जो है वो आई, मतलब इलेक्ट्रिक धारा, धारा को डिनोट करती है, मतलब दर्शाती है। तो ये किस तरीके से आप करेंगे, याद करेंगे आप, ये अंगूठा, अंगूठे में जब सबसे ज़्यादा बल होता है, क्या होता है, सबसे ज़्यादा बल, तो ये एफ को प्रदर्शित करता है, मतलब ये जो हमारा फोर्स को, ठीक है, इस तरीके से कह सकते हैं कि ये जो है हमारा फोर्स की दिशा बताती है, और ये बी, ठीक है, क्या चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दर्शाती है, ये बल की, ये चुंबकीय क्षेत्र की, और ये धारा की। एफ, एफ मतलब फोर्स, तो सबसे ज्यादा बल अंगूठे में होता है ना, दबाते हैं हम अंगूठे से, तो ये फोर्स को दर्शाता है, ठीक है, तो फोर्स को दर्शाएगा। और ये जो हमारा बी है, मतलब तर्जनी जो उंगली है, ये किसको दर्शाएगा हमारा, बी, बी चुंबकीय क्षेत्र है। बी चुंबकीय क्षेत्र इसलिए याद रहेगा क्योंकि आई मतलब धारा होता है, तो ठीक है, तो ये हमारा धारा को दिशा दिखा रहा है। मध्यमा जो है किसको दिखा रही है, धारा को दिखा रही है, दर्शा रही है। तो बस बचा बी जो है वो हमारा मैग्नेटिक मतलब चुंबकीय क्षेत्र को, और फोर एफ जो है वो फोर्स को, बल को दिशा, बल की दिशा दर्शा रहा है। तो इसको हम इसी तरीके से लिख भी लेंगे कि जब हम अपने बाएं हाथ का अंगूठा मध्यमा और तर्जनी, बाएं हाथ का अंगूठा मध्यमा, सॉरी मध्यमा और ये तर्जनी, तीनों को एक दूसरे इस प्रकार फैलाएं कि तीनों एक दूसरे के लंबवत हो। इसी तरीके से आपको नियम लिखना है कि तीनों एक दूसरे के लंबवत हो। तब तर्जनी जो है वो अंगुली, तर्जनी उंगली चुंबकीय क्षेत्र बी को, ये जो तर्जनी उंगली है ये चुंबकीय क्षेत्र बी को, बी की दिशा, और मध्यमा जो है ये चालक की प्रवाहित धारा, उसमें जो चालक में प्रवाहित धारा हो रही है, धारा है आई, उसको डिनो, उसको दर्शाता है, और अंगूठा जो है वो उसके ऊपर लगने वाले फोर्स को, बल को दर्शाता है। तो इसी तरीके से आपको इसी को लिख देना है और ये वाला डायग्राम आपको बना देना है, F B I, F B I, इस तरीके से आप याद कर लेंगे, बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, ठीक है। फोर्स, फोर्स याद करना है, फिर ये चुंबकीय बल हो गया और ये हमारी आई धारा हो गया। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care, thank you so much for watching.